हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? आई होप सब अच्छे होंगे। बच्चों आज हम पढ़ेंगे यूज ऑफ COEFFICIENT METHOD। ये COEFFICIENT METHOD कहाँ यूज होता है? तो बच्चों जब कोई इक्वेशन क्यूबिक होती है तब उसको क्वाड्रेटिक बनाने के लिए हम COEFFICIENT METHOD का यूज करते हैं। अब देखिए बच्चों, एक इक्वेशन लेते हैं हम। ये इक्वेशन है x cube minus three x square minus nine x minus five. तो बच्चों ये cubic equation है क्योंकि इसकी हाईएस्ट जो डिग्री है वो थ्री है, उसके बाद टू है, उसके बाद वन है, उसके बाद यहाँ पे कोई वेरिएबल नहीं है। वेरिएबल तो है बट हम लिखते नहीं है, क्यों? क्योंकि अब जो वेरिएबल है वो है x की पावर जीरो। अब आपको पता है बच्चों कि किसी की भी पावर अगर जीरो हो तो आंसर क्या आता है? आंसर आता है वन। जैसे यहाँ पे फाइव है तो यहाँ पे x की पावर अगर जीरो वन के बराबर होगा तो ये किसके बराबर आएगा? फाइव के, फाइव के बराबर आएगा। इसलिए हम यहाँ पे वेरिएबल नहीं लिखते, सिर्फ जो है हम क्या लिखते हैं, x जो है सॉरी, सिर्फ हमने यहाँ पे फाइव लिखा है। अब देखिए बच्चों, जब इस तरह की इक्वेशन आती है तो इसको हम डायरेक्ट सॉल्व नहीं कर सकते। इसको सॉल्व करने के लिए हम जो है, अब ये तो पता है आपको कि इसकी हाईएस्ट पावर थ्री है तो इसके मतलब थ्री जो है वैल्यू निकलेंगे, यानी x के थ्री रूट निकलेंगे। तो अब यहाँ पे हम जो है जैसे ये ये असेंडिंग सॉरी डिसेंडिंग ऑर्डर में है क्योंकि सबसे बड़ा उससे छोटा उससे छोटा उससे छोटा, यानी x क्यूब का वेरिएबल सॉरी कोएफिशिएंट कुछ नहीं है तो वन होगा, x स्क्वायर का कोएफिशिएंट कुछ नहीं है थ्री होगा, x का कोएफिशिएंट कुछ नहीं है तो माइनस नाइन होगा, और यहाँ पे ये ऑलरेडी कांस्टेंट टर्म है। तो अब हम जब COEFFICIENT METHOD यूज करेंगे बच्चों तो कैसे करेंगे? इस इक्वेशन को थोड़ा मैं ऊपर लिखता हूं, यहां पे लिख देता हूं x cube minus three x square minus nine x minus five. तो ये नीचे से हम मैं वॉश करता हूं। अब देखिए बच्चों, इस एक्स क्यूब का कोएफिशिएंट क्या है? वन है, वन लो। इस एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट क्या है? माइनस थ्री है, माइनस थ्री लो। एक्स का कोएफिशिएंट क्या है? माइनस नाइन है तो लो। और यहाँ पे कांस्टेंट टर्म है, ये हमने ले ली। अब इसको ऐसे हमने एक लाइन मारी, ऊपर से ऐसे मारा हमने, यहाँ किया। अब हम करेंगे COEFFICIENT METHOD का यूज। तो बच्चों COEFFICIENT METHOD का आप जब यूज करेंगे तो हमने क्या करना है, यहाँ पे कोई डिजिट लेना है। डिजिट कहाँ से शुरू करना है? प्लस, पहले प्लस वन लेकर चेक करना है इसको, फिर माइनस वन लेकर चेक करना, फिर प्लस टू लेकर चेक करना, फिर माइनस टू लेकर। अगर हम इस तरह से चेक करेंगे तो वीडियो लंबी हो जाएगी, तो मुझे पता है कि क्या कौन सा डिजिट लेने से ही हो जाएगा, तो माइनस वन लेने से हो जाएगा। इस माइनस वन को इस वन से मल्टीप्लाई करो, इसके नीचे लिखो। माइनस वन को इस वन के साथ मल्टीप्लाई किया, माइनस वन वन द वन, तो यहां पे लिखा इसके नीचे।
ध्यान से देखो, अब माइनस थ्री और माइनस वन क्या हो जाएगा, माइनस फोर। आप इस माइनस वन को इस माइनस वन से मल्टीप्लाई करो, इसके, इसके नीचे लिखो, यानी कि माइनस नाइन के नीचे लिखो, माइनस और माइनस प्लस और फोर वन दा फोर, तो नाइन में से फोर तो निकल ही सकता, तो क्या आएगा, माइनस फाइव आएगा। अब इस माइनस वन को इस माइनस फाइव से मल्टीप्लाई करो, इसके नीचे लिखो, इस माइनस फाइव के नीचे, और माइनस और माइनस प्लस और फाइव वन दा फाइव। अब देखो प्लस फाइव माइनस फाइव क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, तो ये वन ले लो। तो अब बच्चों एक तो x की वैल्यू निकल गई माइनस वन, अब दूसरी x की वैल्यू क्या निकली, अब ध्यान से देखो यहाँ पे ये x है, यानी कि इसका कोएफिशिएंट वन x के ले लो, सॉरी x स्क्वायर ले लो, और यहाँ पे माइनस फोर है और x है, और यहाँ पे माइनस फाइव है, तो इज इक्वल टू जीरो। बच्चों यानी कि वन टू थ्री टर्म से पहला स्क्वायर आएगा, फिर लीनियर आएगा, फिर कांस्टेंट टर्म आएगा। ये देख, अब इसको हम सॉल्व करेंगे। अब देखिए एक तो x माइनस वन आ गया, यानी कि एक x की जो वैल्यू है मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, एक x माइनस वन निकल गया। अब दूसरी दोनों निकाल दिए तो इसको मैं ऊपर से वॉश करता हूँ, फिर आपको बताता हूँ। अब ये इक्वेशन लिखो, यहाँ इसको लाइन मार लो ऐसे, ये x स्क्वायर है माइनस फोर एक्स है तो माइनस फाइव है इज इक्वल टू जीरो है। अब इसको नीचे से साफ करते हैं। अब देखिए बच्चों, अब इसको सॉल्व करने के लिए, क्योंकि ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, ये किस फॉर्म में है, ये है हमारी इस फॉर्म में, a x square plus b x plus c is equal to zero. ये जनरल, आ, जो होता है <clears throat> इक्वेशन होती है क्वाड्रेटिक की, a x square plus b x plus c is equal zero, ये जनरल होती है इक्वेशन क्वाड्रेटिक इक्वेशन की। तो अब हमारे पास ए की जगह यहाँ पे कुछ नहीं है, वन है एक्स स्क्वायर, और, अ, बी की जगह माइनस फोर है और सी की जगह माइनस फाइव है। ये बात समझ आ गई। तो इसको सॉल्व, अ, करने के लिए हमारे पास तीन मेथड होते हैं, एक होता है फैक्टराइजेशन मेथड, एक होता है क्वाड्रेटिक, अ, फार्मूला, एक होता है कंप्लीटिंग द स्क्वायर। और सबसे जो लॉन्ग मेथड होता है वो होता है कंप्लीटिंग द स्क्वायर। तो अगर हमें मेंशन किया है कि इसको क्वाड्रेटिक फार्मूले से निकालो या फैक्टराइजेशन मेथड से निकालो या कंप्लीटिंग द स्क्वायर से निकालो, तो फिर वही मेथड लगाएंगे, क्योंकि तीनों मेथड, अ, लगाने से आंसर सेम आएगा। अगर हमें ये मेंशन नहीं किया तो हम सीधा फैक्टराइजेशन मेथड करेंगे। अब इस मेथड को कैसे करते हैं हम, जैसे ए आपके पास क्या है यहाँ पे इस इक्वेशन में वन है, बी आपके पास क्या है माइनस फोर है, और सी आपके पास क्या माइनस फाइव है। अब हम ऐसा करेंगे कि ए को सी से मल्टीप्लाई करेंगे, तो ए क्या वन है और सी क्या माइनस फाइव, तो ये क्या आ गया माइनस फाइव आ गया। अब बच्चों हम ऐसा करेंगे कि अब इसको ये समझ आ गई, अब इसको मैं साफ करके मैं आपको बताता हूं करना क्या है। अब इसको साफ कर देता हूं मैं। अब यहां पे करना क्या है, ये जो क्वेश्चन है इसको लिखो आप, एक्स स्क्वायर लिखो और माइनस फाइव लिखो, इस बीच वाले को ब्रेक करो, प्लस करें या माइनस करें तो मा-, सॉरी माइनस फोर आए और मल्टीप्लाई करें तो माइनस फाइव आए। तो इसको मैं ऐसे कर सकता हूं, यहाँ पे मैं ऐसे कर सकता हूँ इसको plus x minus five x और आगे वाला ये फाइव थोड़ा दूर हो गया, इसको मैं साथ कर लेता हूँ। अब देखो प्लस ये वन एक्स है माइनस फाइव एक्स है, माइनस फाइव में से प्लस वन निकालेंगे तो माइनस फोर आएगा और माइनस फाइव को जो प्लस वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस फाइव आएगा। अब देखो इन दोनों में कॉमन क्या है, एक्स कॉमन है तो अंदर क्या आ जाएगा एक्स प्लस वन, यहाँ पे माइनस फाइव कॉमन है तो अंदर आ जाएगा एक्स प्लस वन। बच्चों आपका आंसर तब ठीक होगा जब ये ब्रैकेट वाले दोनों सेम होंगे। अब इसको दोबारा मल्टीप्लाई करने से यही होना चाहिए, एक्स को एक्स एक्स स्क्वायर, एक्स को वन के साथ वन एक्स, फिर माइनस फाइव को एक्स माइनस फाइव एक्स और माइनस और प्लस माइनस और फाइव वन दा फाइव। अब देखो एक हमारे पास आ गया एक्स और ये माइनस फाइव आ गया, ये भी इज इक्वल टू जीरो आ गया, और दूसरा इन दोनों में से एक ले लो x plus one is equal to zero. अब देखो बच्चों अब x है इज इक्वल टू ये जीरो है और ये माइनस आगे जाके प्लस फाइव हो गया, और दूसरा ये x है इज इक्वल टू ये जीरो है, ये प्लस आगे जाके माइनस वन हो गया, तो फिर आगे x इज इक्वल टू ये प्लस फाइव और यहाँ पे x is equal to minus one. तो बच्चों हमारे पास जो x की वैल्यू आई, एक आई हमारे पास, एक तो पहले से जो निकली थी वो क्या निकली थी माइनस वन, और दूसरी प्लस फाइव आ गया और तीसरी फिर माइनस वन आ गई। ये वैल्यू आ गई x की। बच्चों इसके रिलेटेड कोई भी आपको कंफ्यूजन है तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे बता सकते हैं।